हर वेक्टी यही सोचता है कि वो जस भी काम को करे उसमें उसे उच्चित परणाम देखने को जरूर मिले लेकिन कई बार चीजें हमारे अनुसार नहीं होती और हमें अपनी मेहनत का फल नहीं मिल पाता जोतिश में ऐसा बताया जाता है कि ग्रहों की बदलती चाल हमें नाकाम बना सकती है तो कहीं न कहीं हमारी असफलता के पीछे ग्रहों का ही खेल होता है ये कभी हमें शुब प्रभाव देती हैं तो कभी अशुब भी देती हैं ग्रहों की चाल के अनुसार ही हमारे जीवन में कई तरह की स्तितियां उत्पन होती है अब जोतिश के ग्याता ऐसा बता रहे हैं कि सूरे देव का विशेश आस्षिरवात कुछ राशियों पर पढ़ने वाला है जिसकी वज़ा से अब इन्हें अपने हर काम का अफ़ल जरूर देखने को मिलेगा और ये लोग जिस भी काम को करेंगे उसमें इन्हें सफलता जरूर मिलने वाली है और अब इन राशियों को इनके भाग्य का पूरा साथ मिलता हुआ नजर आ रहा है जिस वज़ा से इन्हें अब जीवन में चारों तरफ से खुशियां ही खुशियां मिलने वाली है भाई भेनों में चल रहा विवात खतम हो जाएगा प्रेम संबंधों में मधूरता आती हुई दिख रही है व्यपार में कई बड़े लाव भी हो सकते हैं जिस वज़े से आपका मन प्रसंद रहने वाला है आपके द्वारा बनाई गए हर योजना सफल होने वाली है घर परिवार में चल रही समस्या भी अब सकतम हो जाएगी चली आपको बताते हैं उन राशियों के बारे में उन भाग गैशाली राशियों के बारे में जिनका हम जिक्र कर रहे थे तो वो राशिया हैं प्रिशप, मिथुन, कन्या और धनू इसी तरह रोजाना अपनी राश्यों के बारे में जान निकले देखती रहे हमारा चैनल और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले